हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं जितेंद्र भंडारी Eco Z की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। सबसे पहले तो Eco Z पे सपोर्ट, इतना सारा सपोर्ट करने के लिए, इतना सारा प्यार करने के लिए हमें thank you so much. चलिए शुरुआत करते हैं। आज हम जिस नए टॉपिक के साथ आए हैं वो है B.Ed. हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को B.Ed सेकेंड ईयर की इंटर्नशिप तो मिल ही गई होगी और इस इंटर्नशिप में लेसन प्लान के अलावा एक और डायरी होती है जिसे आपको फिल करनी होती है, जिसका नाम है एनसीटीई रेगुलेशन 2014 के एक्ट के तहत जो डायरी मिली आपको वो, और उस डायरी को फिल करने के लिए आज हम यहाँ पर बैठे हुए हैं। एक्चुअली वो जो एनसीटीई रेगुलेशन एक्ट की जो डायरी होती है उसके तहत Administrative Work डायरी बनाई जाती है और वो जो डायरी आपके सामने है वो हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले डिस्कशन में आपको इस तरह से बता दूं कि इसका ये फ्रंट पेज है जिसको आपको देखना है, उसको फिल करना शुरू करना है। तो चलिए फर्स्ट पेज पे चलते हैं। सबसे पहले फर्स्ट पेज जब आते हैं इसके, तो फर्स्ट पेज पे है डायरी। डायरी के सेकंड पेज पे आपको जब स्टार्ट खोलते ही सबसे पहला पेज मिलेगा, उसमें होता है नवीन विद्यार्थी प्रवेश आवेदन पत्र। ये आपको पूरा फिल करना है, ये किसी भी बच्चे का आवेदन पत्र होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरी तरफ। दूसरा होता है कार्यालय उपयोग हेतु। एक्चुअली जब बच्चा एडमिशन लेगा तो उसके पीछे कार्यालय उपयोग हेतु कुछ चीजें आपको लिखनी होती है, तो यहाँ पे आपको ये सब चीजें फिल करनी है और नीचे की तरफ आ, संस्था प्रधान जो है उसके हस्ताक्षर किए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, ये तीसरा पेज है जहां पर आपको पता चलेगा अध्यापक उपस्थिति विवरण, जहां पर कर्मचारी का नाम और उससे रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन फिल की जाती है। उसके बाद होता है दैनिक उपस्थिति व अवकाश विवरण, जिसमें दैनिक उपस्थिति भरी जाती है। उसके बाद आता है मासिक विद्यार्थी उपस्थिति पत्र, माह नवंबर का हमने भर रखा है, ये आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से। ये जो है उसको करने के बाद आगे बढ़ते हैं कैजुअल लीव रजिस्टर। इसमें लीव है, जितनी बच्चों की लीव्स होती है उसको भरा जाता है। तो यहाँ पे देखिए लीव भरी गई है, श्रीमती नलीना चौड़िया के नाम से भरी गई है और टीचर्स के लिए ये चीज भरी गई है। कैजुअल लीव रजिस्टर जो है that is CL, जो टीचर्स को मिलती है। उसके बाद आता है लेजर, जिसमें हमने एक अकाउंट बना रखा है लाइट बिल का, तो इसमें पूरा लाइट बिल जो है उसका विवरण दिया जाता है। उसके बाद ट्रांसफर सर्टिफिकेट, पाठशालांतर प्रवेशानुज्ञा के हिसाब से, या फिर ट्रांसफर सर्टिफिकेट जो स्कूल से बच्चों को मिलता है वो टीसी बोलते हैं इसको हम लोग, ट्रांसफर सर्टिफिकेट टीसी। ये देखिए छात्र उपस्थिति रजिस्टर है, ये तो आपको बहुत अच्छे से आइडिया होगा। इसमें एक्चुअली बच्चों के नाम होते हैं और इसमें रेगुलर अटेंडेंस भरी जाती है। उसके बाद आता है छात्र रजिस्टर। छात्र रजिस्टर जो होता है इसकी जो कॉलम्स ये आपको दिख रहे हैं ना, ये एक्चुअली बच्चों के जो लेख प्रमाण पत्र होता है, या फिर मैं यूं बोलूं कि बच्चों का जो स्कॉलर नंबर होता है ना, ये स्कॉलर रजिस्टर का पेज है जिसको भरा जाना चाहिए।
उसके बाद आता है अध्यापक अनुसार समय विभाग चक्र। तो ये आपका एक टाइम टेबल है जिसको आपको अच्छे से प्रिपेयर करना होता है, देख लीजिए इसको। उसके बाद आता है नेक्स्ट जो है ये भी विषय अनुसार दे रखा है आपको। उसके बाद लेटर डिस्पैच है, जो जितनी भी चीजें स्कूल में या कॉलेज में आती जाती रहती हैं, जो भी लेटर यहाँ से हम डिस्पैच करते हैं उन सब चीजों के लिए। लेटर रिसिप्ट रजिस्टर, जितने रिसिप्ट जो लेटर हमने रिसीव किए हैं उन सब के लिए होता है ये। उसके बाद बुक इश्यू रजिस्टर, पत्र जो भी हम लोग इसकी बात करें, बुक इश्यूज जो हम लोग ने की है, लाइब्रेरी का कंसेप्ट है ये, तो लाइब्रेरी में जितनी बुक्स आपके पास अवेलेबल उसके लिए। उसके बाद ये प्रवेश रजिस्टर है, यहाँ पे जो आपको डिटेल्स डाली गई वो आप देख लीजिए। यहाँ पे कुछ बच्चों का एडमिशन जो है उसके लिए लिखा गया है, ये एडमिशन के लिए बनाया गया रजिस्टर है, प्रवेश रजिस्टर बोलते हैं इसको। उसके बाद रजिस्ट्री या register of library books received, कितनी बुक्स रिसीव की हम लोगों ने उसके बारे में डिटेल होगी यहाँ पे। उसके बाद स्टेशनरी रजिस्टर, स्कूल में आपको पता ही होगा स्टेशनरी का एक रजिस्टर होता है जिसमें स्टेशनरी की सारी डिटेल्स फिल की जाती है और कितनी स्टेशनरी आई गई उसके बारे में। फिर स्टाफ अटेंडेंस रजिस्टर होता है, स्टाफ अटेंडेंस मतलब स्कूल में जितने टीचर्स हैं, कौन टीचर कितने दिन आया कितने दिन गया, उन सब का इसमें डिटेल होती है। स्टाफ अटेंडेंस रजिस्टर के बाद आता है dead stock register and ledger. इसमें डेड स्टॉक जितना भी चीजें पड़ी हैं जो पिछले कई सालों से पड़ी हुई है और काम नहीं आ रही है, फिर डेड स्टॉक हो चुका है, उसके बारे में डिटेल होगी। उसके बाद आता है छात्र प्रगति पत्र विवरण। इसका कंसेप्ट जो है बच्चों की जो प्रोग्रेस रिपोर्ट होती है उससे इस पे पूरी डिटेल्स भरी जानी चाहिए, जिसमें छात्रा का नाम, छात्र का नाम, प्रवेश क्रमांक जो एस आर नंबर होता है, पिता का नाम, माता का नाम, कक्षा, वर्ग, जन्मतिथि, सब कुछ भरा जाना चाहिए। ये जो आपका प्रोग्रेस रिपोर्ट बना है उसके अंदर का कंटेंट है कि उसमें जो लड़की है उसका नाम और उसके नाम के बाद उसके सारे मार्क्स जिन्होंने अलग अलग सब्जेक्ट में किस किस मार्क्स पाए हैं और कितना पूर्णांक रहेगा, सब कुछ इसमें होता है। इसके बाद आता है अध्यापक व्यवस्था पंजिका। इसमें एडजस्टमेंट जो लगते हैं टीचर्स के एडजस्टमेंट जो होते हैं उसके बारे में डिटेल रहेगी। उसके बाद टीचर्स अरेंजमेंट रजिस्टर, ये भी वही है, कौन से पीरियड में कहाँ अरेंजमेंट लगेगा ये। उसके बाद प्रार्थना पत्र का एक आपको एक फॉर्मेट मिलता है, इसके थ्रू आप अपनी प्रार्थना पत्र जो है वो लगा सकते हैं। इवन टीचर्स भी अपनी प्रार्थना पत्र लगा सकते हैं कि उनको अगले दिन के लिए लीव चाहिए या लीव सेंक्शन करानी हो तो। फिर परम आवश्यक प्रमाण पत्र, इसमें कौन कौन से प्रमाण पत्र चाहिए उसमें लिखा हुआ है कि ये सारे प्रमाण पत्र आपको रेगुलर मतलब बच्चों के <clears throat> लिए सॉरी टीचर्स को सब सबमिट कराने होते हैं।
Medical medical
medical लीव के लिए, स्पेशली मेडिकल जो है उस लीव के लिए सब लगवाने पड़ते हैं। प्रार्थना पत्र ये दे रखा है, ये भी एक पूरा का पूरा डिटेल है उसी का। उसके बाद मासिक प्रगति पत्र सूचना या प्रगति सूचना की जो आपका कंसेप्ट है जहां पे आप वर्क कर रहे हैं वहां पे पोषाहार जो है उसमें मासिक प्रगति कितनी हुई है, कितने लोगों ने कितना कितना we can say consume किया, ये सब चीजें उसमें डिटेल डालनी होती है।
फिर परीक्षा का प्रमाण तो आपको पता है कि जब आप परीक्षा प्रमाण पत्र बनाते हैं प्रोग्रेस रिपोर्ट तो आपको पहले इसको एक ग्रीन शीट में चढ़ाना होता है। ये ग्रीन शीट वही है, इसको कंप्लीट करने के बाद फिर ये सारा का सारा जो डेटा होता है वो आगे ट्रांसफ़र कर दिया जाता है नेक्स्ट क्लास के लिए। ये है आपका अंक सूची, जहाँ पे आप बच्चों के सब्जेक्ट वाइज मार्क्स भरते हैं, इसमें प्राप्तांक और जितने भी बच्चों ने प्राप्तांक किए वो, और उसके ऊपर की तरफ़ डिटेल लिखी हुई है जहाँ पे लिखा होता है कौन सा सब्जेक्ट और क्या कुछ रहेगा। ये अगर आपका टीएडीए बनता है तो ये उसके <coughs> उसके लिए फॉर्मेट है सॉरी यात्रा भत्ता बिल, जिसमें टीए बिल बोलते हैं इसको। आगे की तरफ़ है सर्विस बुक। सर्विस बुक जो होती है वो हर टीचर की स्पेशली बनती है, जिसमें टीचर का सारा डिटेल डाला गया है कि टीचर जब यहाँ पे एंटर हुआ था वहाँ से लेके ज्वाइनिंग डेट से लेके कब तक वर्क कर रहा है उसके लिए सारा सब कुछ। इसके बाद पोस्ट हेड प्रमोशंस जो भी हैं, जितने प्रमोशन उनको मिले हैं उन सब चीज़ की डिटेल होगी। ये शिक्षक दैनंदिनी है, ये टीचर्स डेली डायरी होती है जिसमें टीचर्स अपनी डेली डायरी भरता है कि उन्होंने डेली रूट पे रूटीन में क्या करवाना है बच्चों को। उसके बाद वैयक्तिक विवरण होता है, इसमें टीचर्स का पर्सनल विवरण लिखा जाता है कि टीचर्स में अपनी सारी डिटेल्स भर के स्कूल में सबमिट करवाता है। वर्ष के कार्य दिवसों का विवरण है तो इसमें टीचर्स कितने दिन अब्सेंट रहा है, कितने दिन प्रेजेंट रहा, उसकी डिटेल्स रहती है सारे के सारे, और कितने दिन उन्होंने अध्यापन कार्य करवाया उसका डिटेल रहता है। उसके बाद इसी में एक नीचे की तरफ़ लिखा हुआ है अध्यापन कार्य का विवरण, ऊपर है वर्ष के कार्य दिवसों का विवरण, नीचे की तरफ़ अध्यापन कार्य का विवरण लिखा होता है कि कितने दिन बच्चों को पढ़ाया गया और कितने दिनों में से कितना दिन यूज हुआ है। फिर पाठ्येतर प्रवृत्तियों को या जो अध्यापक अध्यापिका को सौंपी गई उनके लिए डिटेल्स है सारी की सारी, और नीचे की तरफ़ वार्षिक गृह कार्य या लिखित कार्य योजना जो बच्चों की रहती है, बच्चों के लिए जो प्रिपेयर की जाती है वो सब लिखा जाएगा। ऊपर की तरफ़ अध्यापक अभिभावक संपर्क है और नीचे की तरफ़ राष्ट्रीय कार्यक्रमों या भौतिक उपलब्धियों की सहभागिता कि कहाँ कहाँ बच्चों ने सहभागिता दी है, टीचर्स ने कहाँ कहाँ सहभागिता दी है, और ऊपर की तरफ़ अध्यापक अभिभावक संपर्क कब कब हुआ है और किन किन से उनका संपर्क किया गया था। अब बात करते हैं कक्षानुसार समय विभाग चक्र। इसका मतलब ये होता है कि टाइम टेबल, तो ऊपर की तरफ़ दे रखा है क्लास वाइज, नीचे की तरफ़ दे रखा है टीचर वाइज। उसके बाद गृह कार्य की जाँच का पाक्षिक समय विभाग चक्र, इसमें एक्चुअली गृह कार्य के बारे में डिटेल रहती है। फिर गृह कार्य की जाँच कि कब कब जाँच की गई उसका पाक्षिक और साप्ताहिक कंटेंट दिया गया है। फिर गृह कार्य जाँच विवरण, कब कब उनका गृह कार्य जांचा गया, और नीचे की तरफ़ छात्र प्रगति अभिलेखन कि छात्र ने कितना उसके अंदर इंप्रूवमेंट किया है। विहित मापदंड, ये सब मानदंड दिए गए हैं, इनके हिसाब से उनको चेकिंग करनी होती है। और उसके बाद नीचे की तरफ़ संस्था प्रधान के अनुदेश शिक्षक कार्य संबंधी संस्था प्रधान से प्राप्त अनुदेश संदर्भ हेतु नीचे लिखे गए या नीचे नीचे लिखे जाने वाले डॉक्यूमेंट्स जो है उसका कंटेंट रहता है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, विहित मानदंड संस्था प्रधान के अनुदेश शिक्षक कार्य संबंधी संस्था प्रधान के प्राप्त अनुदेश संदर्भ हेतु नीचे लिखे गए हैं, तो ये सारा कंटेंट आपको देखना है। उसके बाद आपको मिलेगा नेक्स्ट कंटेंट और यहाँ आके आपकी डायरी एंड हो जाती है। तो ये था आज का कंटेंट जो हमने आपको बताया कि ये डायरी एनसीटी डायरी जो है कैसे भरी जाती है। तो thank you so much और देखते रहिए B.Ed के नेक्स्ट लेसन के लिए और सारे लेसन के लिए हमारा Eco Z channel. Thank you so much. कैसा लगा आज का सेशन आपको हमें लिख के जरूर बताएँ। Thank you so much, bye.